आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point पर market थी तब 23 मार्थ 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें NFT के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए 1. लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3. जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share निफ्टी से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 1.1.2014 को एक लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1.01.2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करंट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 11 2014 के दिन 1,00000 रूपे Nifty 50 shares में इन्वेस्ट कि ए 6 साल बाद 11 2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किए हुए 1,00000 रूपे हो गए March 2020 में इस investment की value हो गई और Current Nifty 50 investment की value है Share में appreciation ज्यादा हुआ है इसलिए first point Share ने जीत लिया है Second point Nifty ने जीता थर्ड पॉइंट शेर में जिता आधी मैच में किसने ज्यादा रंग बनाए ये इंपोर्टन है लेकिन मैच कम्प्लेट होने पर क्या स्कोर बोड है ये सबसे ज्यादा इंपोर्टन है ओवराल शेर जिता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेलिव कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोसिट की होती तो आज उसकी वेलिव हो गई होती एवडी के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया स्टोक मार्केट में अगर रिटन ज्यादा है तो रिस्क भी ज्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं बैंक एफटी तोड़कर शेर खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला चार्ट जो 1-1-2020 से 31-2020 का है ये कंपेरिजन है 1-1-2020 से आज तक की यहाँ पर निफटी मजबूत रहा ये कंपेरिजन है 1-1-2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा यह comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा Thank you